हेलो फ्रेंड्स, आप सब लोग को फिर से और एक न्यू वीडियो में स्वागत है। तो आज हो रही है हमारी नवरात्रि से पहले घर की साफ सफाई, जिसका वीडियो मैं आप लोग के साथ आज शेयर करने वाली हूँ। तो किचन और घर पूरी तरीके से आज हम लोग साफ़ कर देंगे। तो देख सकते हैं कितने डिब्बे को मैंने आज साफ़ किया है, बहुत ज़्यादा मतलब थकावट हो गई थी। तो हड़बड़ी में मैंने जो खाना बनाई थी उसको भी आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो में मेरे लास्ट तक ज़रूर से बने रहिएगा। तो गुड मॉर्निंग फ्रेंड, अभी सुबह हो गई है तो घर का हालत देख सकते हैं, बहुत ही सारा सामान बिखरा हुआ है, तो जिसको आज हम साफ़ करेंगे। और किचन का भी हालत वैसा ही है। तो नवरात्रि से पहले तो घर का साफ़ करना ही ज़रूरी है। अभी नवरात्रि आ रहा है, उसके बाद जो कार्तिक महीना भी आ रहा है, तो इसलिए घर का पूरा साफ़ सफाई बहुत ही ज़रूरी है। तो आज घर को पूरा साफ़ कर लेंगे, किचन को भी जितना भी डिब्बा है देख रहे हैं आप लोग, सबको मुझे साफ़ करना ही है। तो सुबह तो हर दिन हम लोग चाय नहीं पीते हैं, तो थोड़ा सा आज मैं बना रही हूँ क्योंकि बहुत सारा काम है, तो थोड़ा सा चाय भी मैं बनाई हूँ और साथ में दूध भी गर्म करने के लिए बिठा दी हूँ। डुगू के पापा अभी सोए हुए हैं क्योंकि नाइट ड्यूटी था, तो दो घंटा रेस्ट कर लेंगे। तो अभी चाय बन गई है, तो चाय मैं रोज़ नहीं देती हूँ बच्चों को, आज थोड़ा सा दे रही हूँ क्योंकि अभी थोड़ा टाइम नहीं है मेरे पास बनाने को, बीच में ब्रेकफास्ट बना दूँगी। तो अभी देखिए बिस्किट के साथ बच्चे लोग को थोड़ा सा चाय दे, थोड़ा सा ही चाय दे रही हूँ मैं दोनों को, ज़्यादा नहीं।
କେତେଟା ବାଜିଲାଣି? ଲାଇଟ୍ଟା ଦିଏ
और दो रोटी था कल रात का, उसको मैं गर्म करके दे रही हूँ। डुगू के पापा और साहिल एक एक करके खा लेंगे। तो डुगू अपना चाय पी लिया, बिस्कुट एक भी नहीं खाया और पीने के बाद वो साहिल सा उसका रोटी छीन रहा है।
दे दे दो दे दो दे दो उसको। अरे दे दो ना।
वो साहिल से हमेशा जो चीज़ साहिल पकड़ता है वो उससे छीनता है, वो साहिल का बात बिल्कुल भी नहीं मानता है। बहुत बदमाश हो गया है डुगू। तो हमेशा मैं चाय स्टील गिलास में पीने को पसंद करती हूँ।
मैंने
तो चाय पीने के बाद मैं आ रही हूँ, कपड़े को सारे डाल दूँगी अभी वॉशिंग मशीन में, क्योंकि आज टाइम नहीं है हाथ में साफ़ करने को, क्योंकि मैं ज़्यादातर हाथ में ही साफ़ करती हूँ। तो डाल दूँगी अभी वॉशिंग मशीन में और चले जाऊँगी अभी किचन में, क्योंकि किचन में मेरा बहुत सारा काम पड़ा हुआ है अभी। तो सारा बर्तन रात का ही था, मैं वैसे भी रात का सारा बर्तन साफ़ कर लेती हूँ रात में, लेकिन कल थोड़ा तबीयत ख़राब था तो इसलिए मैं रख दी थी। अभी मैं इसको साफ़ कर ले रही हूँ अभी फटाफट से।
हाय दोस्तों तो आज देखिए आज नवरात्रि से पहले हम लोग का घर को साफ़ करना है। तो डुगू के पापा भी तो लग गए साफ़ करने के लिए तो मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए घर का हालत बहुत ही अभी ख़राब है धीरे धीरे साफ़ सफाई चल रहा है।
डुगू अपने कार से ही खेल रहा है, देखिए।
मेरा कार है।
तुम्हारा कार है, वो ले लिया।
तो देखिए डुगू के पापा अपने मुंह में मास्क लगा लिए हैं साफ़ करने के लिए, क्योंकि उनको धूल से थोड़ा एलर्जी है, फटाफट से उनका छींक शुरू हो जाता है। तो वैसे भी शुरू भी हो गया था, थोड़ा सा भी धूल चलाता है उनके नाक में तो उनका छींक शुरू। तो ये जो भारी भारी सामान है मैं तो उतार नहीं सकती थी, इसलिए उनका हेल्प ले रही हूँ। तो वो उतार देंगे तो मैं फटाफट से सारा साफ़ कर लूँगी, क्योंकि ये बहुत सारे बुक्स है इसमें और ये बहुत भारी भी है। और ये बुक सारा साहिल का ही है। उसका बचपन से मतलब जब भी वो प्ले से शुरू किया है पढ़ाई, अब तक अभी फाइव क्लास हो गया है उसका, सारा बुक्स इसमें है। तो इसलिए बहुत सारा हो गया है। तो इसमें जो भी ज़रूरी का बुक्स है जो अभी डुगू के लिए काम आएगा और जो भी आगे काम आ सकता है वो सारा रख के बाकी हम हटा देंगे। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से पहले रखता था वो बुक्स कॉपी को, पूरा जैसे नया का नया रहता था जब छोटा था। लेकिन जितना बड़ा होता जा रहा है उतना ही उसका कॉपी फटा हुआ रहता है, चारों तरफ ड्राइंग रहता है, मतलब बेकार कर देता है अभी। तो मैं जो भी ज़रूरी का है उसको छाँट ले रही हूँ और बाकी का हम लोग हटा देंगे। सारे बहुत सारा हो रहा है तो मैंने सारे को छाँट लिया और वापस से जितना भी ज़रूरी क्या है उसको हम रख रहे हैं। तो डुगू के पापा कुछ काम के लिए चले गए हैं बाहर, तो मैं बाकी का जो बचा हुआ काम है उसको मैं निपटा लूँगी। तो उसके बाद मैं फटाफट से आ गई किचन में। तो किचन में इतना सारा डिब्बा था ना, जिसको मैं घिसते घिसते मुझे तो शाम को बुखार ही आ गया था। और इसको सारा साफ़ ही करना है, क्योंकि तेल का छींटा जब उठता है ना तो सारे डिब्बों में से ही जाके गिरता है और डिब्बा सारा चिपचिपा हो जाता है। तो मैं दो तीन महीने में एक बार इस तरह से साफ़ कर लेती हूँ। तो इस तरह से साफ़ करने से डिब्बा मेरा अच्छे से साफ़ हो जाता है। और कौन-कौन इस तरह से बॉर्नविटा, हॉर्लिक्स और ग्लूकॉन डी डिब्बे में चाव सॉरी दाल, मिश्री वगैरह और जो भी चीज़ें वो रखता है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। तो देखिए मैंने सारे जो जितने डिब्बे थे सबको साफ़ कर लिया है घिस घिस के। अभी बहुत टाइम भी हो गया है, लगभग ग्यारह से ऊपर। और मेरा डिब्बा देखिए साफ़ हो गया है। अभी मैं किचन का जो डोर साइड मतलब विंडो साइड है उसको मैं घिस के साफ़ कर ले रही हूँ। और डु और डुगू का यही आदत है कि जो भी कचरा होता है ना वो डायरेक्टली ला के डस्टबिन में डालता है, उसका यही आदत बहुत ही अच्छा रहता है। और मेरा जो किचन है वो साफ़ तो हो ही गया है, मैं घिस के पूरा साफ़ कर दी हूँ किचन को, आप देख सकते हैं अभी पूरा चकाचक हो गया है। तो फटाफट से मैं चावल भी बिठा दी थी और आलू को उबालने के लिए रखी थी। आज बस सिंपल सा ही खाना है, दालमा और आलू चोखा। तो आलू को देखिए इस तरह से मैं उबाल के उसमें लाल मिर्च और भुना हुआ प्याज को डाल के अच्छे से मसल लूँगी। और चावल भी हमारा रेडी हो गया है, सारे नहा धो के भी आ गए हैं। और फटाफट से मैंने बनाई थी। और दाल का छौंक लगाएंगे, थोड़ा सा घी डालेंगे। और ये जो सूखा लाल मिर्च देख रहे हैं, इसे मैं आलू के लिए जो लाल मिर्च को फ्राई की थी वही वही वाला है। और प्याज मैं इसमें नहीं डालूंगी क्योंकि मैं अदरक वाली बना रही हूँ, मुझे दालमा अदरक वाली पसंद लगती है। तो देखिए मैंने जीरा थोड़ा सा डाल दिया है और कड़ी पत्ता। और वैसे भी जो अदरक वाली दालमा होता है ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो थोड़ा सा ऊपर से लाल मिर्च का पाउडर को डाल देंगे, ये बिल्कुल तीखा वाला नहीं है। और दाल का छौंक लगा देंगे, यही फटाफट हेल्दी भी होता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्ट भी लगता है। और देखिए इसमें सारा सब्जी भी है जो हमारे बॉडी के लिए भी सही होता है और बच्चे लोग के लिए भी। तो मेरा एक ही साथ में मतलब सब्जी और दाल सारा हो गया। तो इसको अच्छे से मैंने उबाल लिया है, मतलब छौंक लगा दिया है। और हमारा लंच बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। फटाफट से हम लंच का थाली लगा लेंगे, लेकिन उससे पहले हम आलू का चोखा एकदम रेडी कर देंगे। तो देखिए दालमा हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। और आलू का चोखा को मैंने देखिए थोड़ा सा आलू अलग से रख रही हूँ क्योंकि डुकू के लिए बिना तीखा वाला मुझे निकालना है। तो इसी तरह से अच्छा लगता है आलू चोखा खाने में। तो ये जल्दी जल्दी बनता है, लेकिन ये जो खाना होता है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो हमारा आलू चोखा भी बिल्कुल रेडी हो गया है। अभी फटाफट से हम लंच थाली बना लेते हैं। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो फ्रेंड्स, प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। अगर ये मेरा जो आपको ये कुकिंग के साथ blogging अच्छा लगा हो प्लीज़ कमेंट के थ्रू ज़रूर से बताइए और मुझे प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए। और ऐसे ही मिलूँगी और एक न्यू वीडियो के साथ। आप लोग कैसे नवरात्रि मनाते हो प्लीज़ मुझे कमेंट के थ्रू बताइएगा। और सबको मेरे तरफ से हैप्पी नवरात्रि, सब अच्छे से मनाइए। और देखिए प्लीज़ एक लाइक सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। और थोड़ा सा अचार भी साथ में ले रही हूँ, तो बन के रेडी हो गया है। Thank you for watching.